Hello everyone, welcome to my channel codestorywithmik. तो आज हम अपने डेटा स्ट्रक्चर डिज़ाइन के Playlist का वीडियो नंबर 12 करने जा रहे हैं। Leetcode नंबर 341 है, मीडियम मार्क्ड है, बड़ा काफ़ी सिंपल है एक्चुअली में, और इसको हम तीन डिफरेंट अप्रोचेस से बनाएंगे। ठीक है, अप्रोच बहुत हद तक सिमिलर होगा, बट उनको इम्प्लीमेंट करने का तरीका अलग-अलग होगा और बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है इस वीडियो से आज आपको। ठीक है, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, बहुत चीज़ें सिखाऊंगा इस वीडियो में। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन का नाम है flatten nested list iterator. Google, Meta, Netflix, even Twitter ने भी पूछा है इस क्वेश्चन को। डिज़ाइन बेस्ड क्वेश्चन जनरली काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन में बोलता है कि आपको एक नेस्टेड लिस्ट ऑफ इंटीजर्स दे रखा है। ठीक है, each element is either an integer, मतलब मान लेते हैं एक लिस्ट है। ठीक है, ये नेस्टेड लिस्ट है, इसमें या तो इंटीजर होगा 1 2 3, नहीं तो फिर उसके अंदर भी एक लिस्ट हो सकता है 4 5, और उसके अंदर भी लिस्ट हो सकता है एंड सो ऑन। ठीक है, each element is either an integer और a list whose elements may also be an integer और other list also. Implement an iterator to flatten it, मतलब एक ऐसा इटरेटर आपको इंप्लीमेंट करना है जो कि फ्लैटन कर सके इसको। जैसे मान लेते हैं कि हमारा एक नेस्टेड लिस्ट कुछ ऐसा है 1 2, इसके अंदर एक और नेस्टेड लिस्ट है 1 2, इसके अंदर एक और नेस्टेड लिस्ट है 3। ठीक है, तो इसको फ्लैटन कर सके कि ताकि मुझसे पूछा जाए कि पहला इंटीजर कौन है 1, उसके बाद इंटीजर कौन है 2, उसके बाद कौन सा है 1, उसके बाद है 2, उसके बाद है 3। देख रहे हो, मैं डायरेक्ट बता पाऊँ, है ना। नेस्टेड फ्लैटन हो गया ये, ये नेस्टेड था, अब देखो फ्लैटन हो गया ये। ठीक है, तो यही करना है हमें। अब देखते हैं और क्या-क्या बता रखा है। Implement the nested iterator class. ठीक है, सबसे पहला क्या है, नेस्टेड लिस्ट। पहला ये initializes the iterator with the nested list, nested list. ठीक है, आपको एक लिस्ट ऑफ नेस्ट लिस्ट दे रखा होगा नेस्टेड इंटीजर का, ये रहा ये वाला। Int next returns the next integer in the nested list. ये फंक्शन क्या करेगा, नेक्स्ट इंटीजर आपको आपके लिस्ट में कौन सा वो रिटर्न करना चाहिए। बूलियन हैज नेक्स्ट, ये क्या बताएगा, ट्रू बताएगा अगर there are still some integer in the nested list and false otherwise. जैसे मान लेते हैं 1 2, अ, 3 4 है, ठीक है, हमारा नेस्टेड लिस्ट में। तो मान लेते हैं नेक्स्ट कॉल किया तो मैंने 1 रिटर्न किया, फिर नेक्स्ट कॉल किया मैंने 2 रिटर्न किया, फिर नेक्स्ट कॉल किया 3 रिटर्न किया, फिर नेक्स्ट कॉल किया 4 रिटर्न किया। उसके बाद नेक्स्ट कॉल करेगा तो खाली है तो कुछ हम रिटर्न नहीं करेंगे। ठीक है, और हैज़ नेक्स्ट आपको ये बताएगा कि नेक्स्ट में इंटीजर है भी कि नहीं। ठीक है, तो your code will be tested with the following pseudo code. मतलब ऐसा कुछ सूडो कोड, मतलब आपका जो कोड आप लिखोगे ना वो कुछ इस तरह टेस्ट करेगा। ये जो Leetcode का, अ, कंपाइलर है वो देखेगा कि क्या नेक्स्ट वैल्यू है, हैज़ नेक्स्ट। अगर ट्रू आया तो वो कॉल करेगा Iterator डॉट नेक्स्ट को, ताकि नेक्स्ट वैल्यू आ सके। ठीक है, अब देखते हैं यार सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपको बताने वाला हूँ, इंपॉर्टेंट फैक्ट अबाउट फ्लैटनिंग वाले क्वेश्चंस। जितने भी फ्लैटनिंग रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं ना, उस पर एक चीज़ हमेशा याद रखना कि वो इन्हीं दो तरीक़ों से सॉल्व करना, या तो रिकर्सिव तरीके से, मतलब प्यारा सा रिकर्शन लिख दो बन जाएगा, और रिकर्शन का इटरेटिव वर्जन क्या होता है, स्टैक, तो स्टैक से भी आप सॉल्व कर सकते हो, या तो रिकर्शन लिख दो उसके लिए, ठीक है। देखो जनरली फ्लैटनिंग क्वेश्चन बहुत सारे तरह के होते हैं। फ्लैटन लिंक लिस्ट हो सकता है, ठीक है, फ्लैटन डबली लिंक लिस्ट हो सकता है, बहुत सारे टाइप्स होते हैं फ्लैटनिंग के, बट बनते जनरली रिकर्शन और स्टैक से ही है। तो मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल दिखाता हूँ। मान लेते हैं ये एक ऐसा लिंक लिस्ट है, देख रहे हो, ये इसको फ्लैटन करने बोला जा सकता है, मतलब बोलेगा कि इसको ऐसे में कन्वर्ट कर दो, वन टू थ्री, थ्री के बाद फोर आना चाहिए, फोर के बाद फाइव आना चाहिए, देख रहे हो, वन टू थ्री फोर, फिर फाइव आना चाहिए, फिर सिक्स, उसके बाद सेवन आना चाहिए, ठीक है। तो पता है ऐसे क्वेश्चन को अगर क्वेश्चन में सिर्फ दे रखा है, सिंपली फ्लैटन कर दो, बस फ्लैटन करके उसका हेड दे दो, रिटर्न कर दो, ठीक है। तो हम वैसे में क्या करते हैं, बस रिकर्शन लिख दिया, ठीक है, और वो क्या करता है, फ्लैटन कर दिया। जैसे मान लेते हैं मैं अभी रिकर्शन करते करते थ्री पर आया, ठीक है, फिर थ्री पर देखा कि एक और है, ये है, ये है नेस्टेड लिंक लिस्ट, तो मैं रिकर्शन में कॉल करके बोलूँगा कि भाई तू इसको फ्लैटन करके मुझे इसका हेड दे देना। तो मान लेते हैं फ्लैटन कर देगा रिकर्शन, और इसका हेड क्या होगा, फोर होगा, कुछ ऐसा हो जाएगा फोर फाइव सिक्स सेवन, और ये फोर इसको रिटर्न कर दूंगा, तो थ्री के बाद थ्री को फोर से कनेक्ट कर दूंगा, ठीक है। फिर फोर के बाद सेवन, फाइव सिक्स सेवन है, सेवन के बाद एट को कनेक्ट करूँगा, फिर नाइन को कनेक्ट करूँगा, ठीक है। तो देखो यार रिकर्शन डायरेक्ट लिख देना अगर सिर्फ फ्लैटन करने बोला गया है। बट आज का जो प्रॉब्लम है ना, उसमें देखो टाइम टू टाइम वो आपसे वैल्यू भी पूछ सकता है, ठीक है। तो वैसे क्वेश्चन में जिसमें आपसे टाइम टू टाइम वैल्यू भी पूछ सकता है, उसको आप रिकर्शन से ना करके स्टैक से सॉल्व करो। रीज़न क्या है कि स्टैक से आप सॉल्व करोगे ना तो आप तुरंत डेटा निकाल के रिटर्न कर सकते हो जो भी आपसे वैल्यू पूछा गया है। रिकर्शन में क्या है कि रिकर्शन लिखा गया, अब आपको उसको वापस से कहीं स्टोर करना पड़ेगा जो भी वैल्यूज़ है, उसके बाद आप डेटा रिटर्न करोगे, है ना। इसीलिए आज हम का जो प्रॉब्लम है उसको स्टैक से सॉल्व करेंगे। बट ये हमेशा याद रखना कि फ्लैटनिंग के क्वेश्चन हमेशा रिकर्शन या तो इटरेटिव वर्जन स्टैक से सॉल्व हो सकता है, ठीक है। तो सबसे पहला अप्रोच, अप्रोच नंबर वन देखते हैं कि आज के प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे यूजिंग स्टैक, ठीक है। तो देखो अप्रोच वन देखते हैं यूजिंग स्टैक, ठीक है। ये हमारा एग्जाम्पल दे रखा है, ये देख रहे हो, list of integers zero one two, indexing कर दिया। लेकिन देखो इस लिस्ट के अंदर भी लिस्ट हो सकता है या तो इंटीजर भी हो सकता है, ठीक है। तो एक्चुअली में पता है ये है क्या, it is a vector of नेस्टेड इंटीजर, ठीक है। और इनपुट में हमें ये वाला नेस्टेड लिस्ट दे रखा है, ठीक है, ये मेरा नेस्टेड लिस्ट हमें इनपुट में दे रखा है, ठीक है। तो देखते हैं स्टैक का यूज़ करके कैसे सॉल्व कर सकते हैं इसको। तो देखो जैसे ही मुझे ये नेस्टेड लिस्ट मिला, अब स्टैक का यूज़ करना मतलब स्टैक में डाल देंगे इस इनपुट को, ठीक है। तो अब देखो स्टैक पर अगर आप इसको डालते हो, मान लेते हैं आपने इसको स्टैक पर डाल दिया, तो ऑब्वियस सी बात है स्टैक ऑफ इंटीजर तो नहीं रख सकते ना, क्योंकि देखो यहाँ पर एक खुद एक लिस्ट भी है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, स्टैक ऑफ नेस्टेड इंटीजर रख लेंगे, ठीक है, इसका नाम एस टी रख लेते हैं। तो अब डालना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मुझे ये दिखा, तो क्या पहले आप इसको यहाँ पर वन कॉमा वन डाल दोगे, उसके बाद ये टू दिखेगा, टू को डाल दोगे, तो देख रहे हो वन कॉमा वन नीचे चला गया, बट सबसे पहले मुझे वन कॉमा वन मिलना चाहिए था, राइट। मान लेते हैं आप इसको ऐसे पॉपुलेट कर दोगे, ठीक है। तो अगर मान लेते हैं मुझसे नेक्स्ट इंटीजर पूछा गया है ना, अगर ये वाला फंक्शन कॉल करता है वो, ये वाला Iterator डॉट नेक्स्ट, तो मैं तो स्टैक के टॉप से आंसर निकालूंगा, ठीक है। तो बट ये देखो ये तो मेरा लास्ट वाला इंडेक्स है, तो मुझे स्टार्टिंग इंडेक्स से आउटपुट देना है ना, तो मैं यहाँ से इनपुट करना स्टार्ट करूँगा स्टैक में। स्टैक में मैं उल्टा पॉपुलेट करूँगा, सबसे पहले लास्ट वाला इंडेक्स रखूँगा वन कॉमा वन, क्योंकि स्टैक में जो फर्स्ट आता है वो लास्ट में इनपुट होता है ना। फिर टू को रखा, फिर ये वन कॉमा वन को यहाँ रखा। यहाँ तक क्लियर है? अब देखो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ और दोबारा क्लियर कर देता हूँ कि ये जो आपको इनपुट दे रखा है ना, ये इनपुट जो है आपका, ये वेक्टर ऑफ नेस्टेड इंटीजर है, ठीक है। तो ये जो है, ये भले ये इंटीजर है, लेकिन इसका अगर आपको वैल्यू चाहिए होगा तो आपको एक फंक्शन कॉल करना पड़ेगा, गेट इंटीजर, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि एक वेक्टर है, ये ऑब्जेक्ट वन है, ये ऑब्जेक्ट टू है, ये ऑब्जेक्ट थ्री है। ऑब्जेक्ट का मतलब क्या हुआ कि जो भी मेरा क्लास है, ये नेस्टेड इंटीजर नाम का एक क्लास रहा होगा, उसके मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स हैं। ये ऑब्जेक्ट वन है, ये ऑब्जेक्ट टू है, ये ऑब्जेक्ट थ्री है, ठीक है। अब ऑब्जेक्ट टू से मुझे इंटीजर निकालना हुआ कि इसका इंटीजर दो है, तो वो कैसे निकालेंगे, object two dot get integer, ठीक है। तो क्वेश्चन में दे रखा है ये बताने के लिए कि आप कैसे पता कर सकते हो कि मतलब इंटीजर कैसे निकाल सकते हो। यहाँ तक ठीक है। तो जैसे यहाँ पर देखो दो चीज़ें दे रखा है। पहला कि आपको ऑब्जेक्ट से अगर इंटीजर निकालना हुआ तो ऑब्जेक्ट डॉट गेट इंटीजर कॉल कर लेना, वो आपको इंटीजर दे देगा, ठीक है। दूसरा क्या बोला है, जैसे ये देखो ये ओबीजे वन है, ठीक है, ओबीजे वन में अगर आप गेट इंटीजर करोगे तो ये तो गलत हो जाएगा ना, ये इंटीजर थोड़ी है, ये एक तो खुद एक लिस्ट ऑफ ऑब्जेक्ट्स है, ठीक है। तो उसको आपको अगर चेक करना है कि वो इंटीजर है या फिर खुद एक लिस्ट ऑफ इंटीजर है, तो उसके लिए आप ऐसे कॉल कर सकते हो ओबीजे डॉट, इसके बाद इज इंटीजर है कि नहीं। अगर ट्रू है तो वो इंटीजर है, ट्रू नहीं है तो इंटीजर ना होके कुछ ऐसा लिस्ट रहा होगा, ठीक है। तो स्टैक भी हमारा वही ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो अगर मैं बोलूँ कि स्टैक डॉट टॉप जो है वो क्या है, इंटीजर है या फिर खुद एक लिस्ट है, तो मैं ऐसे चेक कर लूँगा stack dot top is integer, क्या वो इंटीजर है? इंटीजर है तो ट्रू आएगा, नहीं है तो फॉल्स आएगा, ठीक है, बढ़िया। तो अब देखते हैं स्टैक में हमने डाल तो दिया है, अब स्टैक से एलिमेंट निकालेंगे कैसे वो देखते हैं, ठीक है। दो फंक्शन है ना, एक तो नेक्स्ट है, नेक्स्ट से क्या होगा कि स्टैक में जो भी नेक्स्ट इंटीजर है वो मुझे, जो हमारे लिस्ट में जो नेक्स्ट इंटीजर है वो मुझे रिटर्न हो जाना चाहिए, ठीक है। लेकिन याद करो क्वेश्चन में बोला था ना कि नेक्स्ट कॉल करने से पहले, ये रहा यहाँ पर, नेक्स्ट कॉल करने से पहले हमेशा पहले वो चेक करेगा कि हैज़ नेक्स्ट, मतलब है भी कि नहीं तुम्हारे पास इंटीजर, नहीं है तो नेक्स्ट कॉल, कॉल भी नहीं होगा। तो पता है मैं क्या करूँगा, जैसे वो मुझे हैज़ नेक्स्ट कॉल करेगा ना, यहाँ पर ये रहा हैज़ नेक्स्ट जैसे कॉल करेगा, मैं पता है क्या करूँगा, जो मेरा स्टैक है ना, अगर स्टैक के टॉप पर इंटीजर है तब तो ठीक है, और अगर इंटीजर नहीं है तो मैं इसको खोल दूंगा पूरा का पूरा और इंटीजर में कन्वर्ट कर दूंगा। जैसे ये देखो ये लिस्ट है, तो मैं स्टैक के टॉप को निकालूंगा, ठीक है, और अगर वो इंटीजर नहीं हुआ तो उसको मैं खोल के इंटीजर में कन्वर्ट कर दूंगा। जैसे मान लेते हैं मुझ-, मैंने स्टैक का टॉप निकाला, ये वन कॉमा वन है, क्या ये इंटीजर है? नहीं, ये इंटीजर नहीं है। तो मैं क्या करूँगा, इसको पॉप करूँगा, वन कॉमा वन को मैंने पॉप कर लिया, ठीक है। अब इसके सारे इंटीजर को निकाल के डाल दूंगा। तो देखो ये इसको निकाल लिया, इसके इंटीजर को डालना है तो लास्ट से डालोगे ना, क्योंकि स्टैक में जो पहले आता है वो लास्ट में होता है, लास्ट इन फर्स्ट आउट होता है ना, तो रिवर्स करके डालेंगे, मतलब वन पहले इस वाले को यहाँ डालेंगे, उसके बाद फिर इस वाले को यहाँ डालेंगे, ठीक है। तो चलो ये तो हमने डाल दिया। तो अभी देखो, अब देखो स्टैक का टॉप जो है वो इंटीजर है, ठीक है, है ना, स्टैक का टॉप इंटीजर है, तो मैंने इंटीजर रिटर्न कर दिया, मतलब ट्रू रिटर्न कर दिया, क्योंकि देखो मैंने क्या बोला था कि जब भी मुझे हैज़ नेक्स्ट कॉल आएगा मैं हमेशा ये इंश्योर करूँगा, पहले तो ये चेक कर लूँगा कि स्टैक कहीं खाली तो नहीं है, ठीक है, खाली तो नहीं है, बट स्टैक के टॉप में इंटीजर है क्या? अगर इंटीजर नहीं तो इंटीजर में कन्वर्ट करो, क्योंकि याद करो इसने बोला था कि पहले वो चेक करेगा कि हैज़ नेक्स्ट है, अगर है तो इटरेटेड डॉट नेक्स्ट कॉल करके मुझसे इंटीजर ले लेगा जो स्टैक के टॉप में मैंने रखा होगा, ठीक है।
तो सिंस मैंने यहाँ पर देखो हैज़ नेक्स्ट में देख लिया एम्प्टी तो नहीं है, और स्टैक के टॉप में एक लिस्ट था तो उसको खोल कर मैंने इंटीजर में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। देखो हैज़ नेक्स्ट में मैंने जो जो किया वो मैं यहाँ लिखता हूँ। सबसे पहले तो मैंने ये बोला कि अगर सबसे पहले तो ये देख लें कि स्टैक खाली तो नहीं है, ठीक है। अगर स्टैक खाली होता तब तो मैं रिटर्न फॉल्स कर देता उसी वक्त, ठीक है। अगर स्टैक खाली नहीं तो मैंने क्या बोला, क्या करूँगा, एस टी डॉट टॉप निकालूंगा, ठीक है। अब मैंने क्या बोला कि वो नेस्टेड ऑब्जेक्ट है खुद से, नेस्टेड मान लेते हैं ऑब्जेक्ट है वो, ठीक है। तो पहले तो ये चेक कर लो कि क्या वो ऑब्जेक्ट इंटीजर है, मतलब स्टैक के टॉप में जो बंदा है अगर वो इंटीजर निकला तो इधर ही से रिटर्न ट्रू कर दो कि हाँ भाई तुमने हैज़ नेक्स्ट कॉल किया, उसके बाद तुम नेक्स्ट कॉल कर सकते हो, इंटीजर मैं तुम्हें दे दूंगा, ठीक है। बट अगर वो इंटीजर नहीं हुआ, ठीक है, तो मैंने क्या बोला, तब तो वो पक्का लिस्ट रहा होगा, तो उस ऑब्जेक्ट वो एक्चुअली में इंटीजर अगर नहीं है तो वो लिस्ट रहा होगा, तो मैं क्या करूँगा, O B J dot get list कर लूँगा, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था ना कि कुछ कुछ फंक्शंस ऑलरेडी दे रखे हैं हमें, ये है ना get integer is integer O B J dot get list भी दे रखा है, तो वो हमें लिस्ट खुद दे देगा, ठीक है। लिस्ट मतलब वो वेक्टर जो हमें मिला है वो हमें दे देगा। बट एक चीज़ आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताता हूँ। मैंने आपको यहाँ पर बोला था ना कि याद करो पहले यहाँ पर एक लिस्ट था ना, वन कॉमा वन था, मतलब ये एक लिस्ट है, ये एक इंटीजर नहीं है। तो मैंने क्या बोला कि मैं इससे ये लिस्ट निकाल लिया वन कॉमा वन को, इस पर इटरेट करके वापस से डाल दिया वन और वन, ऐसे खोल कर डाल दिया। बट मान लो अगर ऐसा होता कि हमारा जो इनपुट है ना ये कुछ ऐसा होता वन, फिर अंदर होता थ्री कॉमा फोर, मतलब ये लिस्ट ऑफ लिस्ट, और भी अंदर लिस्ट हो सकता है, नेस्टेड लिस्ट हो सकता है। तो इस बार मैं इसको जब निकालता तो मेरे पास वन आता, थ्री कॉमा फोर आता, ठीक है। अब जब मैं इसको वापस से स्टैक में डालता तो देखो क्या डलाता, थ्री कॉमा फोर डलाता, ठीक है। और हो सकता है मान लेते हैं ऐसा होता वन कॉमा टू और थ्री कॉमा फोर, तो थ्री कॉमा फोर पहले डालते हैं, उसके बाद वन कॉमा टू डालते हैं, ठीक है। तो देखो अभी भी मेरे स्टैक के टॉप पर इंटीजर नहीं है, है ना। तो जैसे ही मैंने क्या बोला कि हैज़ नेक्स्ट जब मुझे वो कॉल करेगा, ठीक है, उसके बाद वो तुरंत नेक्स्ट कॉल करेगा, तो उसको इंटीजर चाहिए होगा, राइट। तो जैसे ही उसने मुझे हैज़ नेक्स्ट कॉल किया तो मैंने खोलने की कोशिश की, ये रहा, पहले ये कुछ नेस्टेड था ना, वन टू था, थ्री कॉमा फोर था, ऐसा था। तो मैंने इसको खोलने की कोशिश की, थ्री फोर वन टू किया, बट अभी भी देखो ये नेस्टेड इंटीजर ही है, अभी भी ये इंटीजर नहीं है, ये लिस्ट है अभी भी। तो पता है फिर से क्या करेंगे, जब तक एक इंटीजर नहीं मिल जाता तब तक इसे खोलते रहेंगे। तो अभी देखो इसको खोला मैंने, वन कॉमा टू को पॉप किया, ठीक है, वन कॉमा टू को पॉप किया और इसके बाद फिर से टू को इनपुट किया यहाँ पर, फिर यहाँ से इस वन को इनपुट किया, ठीक है। अब देखो स्टैक के टॉप पे ना इंटीजर है, अब स्टैक के टॉप पे इंटीजर है, अब मैं रिटर्न ट्रू कर सकता हूँ, रिटर्न ट्रू, ठीक है। और अगर मान लो फिर से ये नेस्टेड ऑब्जेक्ट होता तो फिर से इसको मैं निकाल के पॉप करता जब तक ऊपर इंटीजर नहीं आ जाता। तो मैं यहाँ पर इसलिए मैंने आपको ये बताया कि जो ऑब्जेक्ट डॉट गेट लिस्ट आपने किया यहाँ पर, आपको वेक्टर ऑफ इंटीजर नहीं मिलेगा, आपको वेक्टर ऑफ ऑब्जेक्ट मिलेगा जिसके अंदर और भी Nested List हो सकते हैं, ठीक है। तो आपको तब तक करना है जब तक आपको इंटीजर ना मिल जाए, ठीक है, तब तक आपको ये काम करते रहना है। टॉप में देखो इंटीजर आ गया तो आप रुक जाओ, रिटर्न ट्रू कर दो, ठीक है। तो मैं क्या बोल रहा हूँ कि स्टैक के टॉप को जो अभी हम यहाँ चेक कर रहे हैं ना, और ये बार बार चेक कर रहे हैं, इसको एक वाइल लूप के अंदर करेंगे, ठीक है। और तब तक करते रहना पड़ेगा जब तक स्टैक के टॉप पे इंटीजर ना मिल जाए, यहाँ से मैं रिटर्न ट्रू ना कर जाऊँ, ठीक है। और ऑब्वियस सी बात है ये वाइल लूप में चलाऊंगा तो वाइल जब तक स्टैक एम्प्टी ना हो तब तक करेंगे, ठीक है, तब तक ये करते रहेंगे। और जब जैसे ही स्टैक के टॉप पर एक इंटीजर आ जाएगा हम उसको रिटर्न ट्रू कर देंगे, ठीक है। तो स्टैक के टॉप में मैंने अभी आपको बताया ना कि स्टैक के टॉप से मैंने उसको निकाला था Nested List को, फिर उसको खोल कर वापस से स्टैक पे डाला था, ठीक है। तो वो कर लेते हैं। देखो Nested List निकाला, फिर वापस से इसके इस पर फॉर लूप लगाएंगे। फॉर मान लेते हैं इसका है ओ बी जे नाम है, for I is equal to ये जो भी मेरा लिस्ट मिला है मुझे उसका size minus one, I greater than equal to zero, I minus minus, ठीक है। फिर से वही करेंगे, स्टैक डॉट पुश जो भी है O B J of index I. यहाँ तक क्लियर है। ये रहा, हमें यहाँ वेक्टर मिला ना, वेक्टर ऑफ नेस्टेड ऑब्जेक्ट, तो जो भी मिला मैं ब्लाइंडली स्टैक पे पुश कर दिया पूरा का पूरा, ठीक है। फिर से ये वाइल लूप चलेगा, मैंने देखा स्टैक अभी भी एम्प्टी नहीं है, राइट, ये रहा स्टैक एम्प्टी नहीं है, तो फिर से चेक करेंगे स्टैक के टॉप पर क्या वो इंटीजर है। अगर वो इंटीजर है तो यहाँ से रिटर्न ट्रू कर जाओ, इंटीजर नहीं है तो वापस से उसको पॉप करो, ठीक है, स्टैक के टॉप से। और हाँ, यहाँ पर पॉप भी करना होगा आपको ना, क्योंकि आपने इसको निकाल दिया है, ठीक है। यहाँ पर देखो स्टैक डॉट पॉप भी कर दो उसको, है ना, क्योंकि आपने यहाँ पर से टॉप को निकाल लिया था ना। अगर आप उसको आप खोलने जा रहे हो तो उसको पॉप भी करना पड़ेगा आपको, ठीक है।
बढ़िया। तो ये चीज़ आपको अच्छे से क्लियर होगा, स्टोरी वाइज समझो उसको कि मैंने स्टैक के टॉप से एक बंदे को निकाला, अगर वो इंटीजर है तो बढ़िया है, उसको भेज दो, रिटर्न ट्रू कर दो कि स्टैक के टॉप में अभी इंटीजर आ चुका है, अब तुम नेक्स्ट कॉल करोगे तो मैं तुम्हें इंटीजर भेज दूंगा, ठीक है। और अगर वो इंटीजर नहीं है तो उसको खोलो और वापस से स्टैक में डालो, लेकिन हो सकता है फर्दर उसमें भी नेस्टेड लिस्ट हो, तो इसीलिए वाइल लूप यहाँ पर डाला है मैंने, ये रहा, ये वाइल लूप इसीलिए डाला है ताकि जब तक टॉप में एक इंटीजर ना आ जाए तब तक चलता रहे ये, ठीक है। अब हैज़, अब नेक्स्ट में तो बहुत सिंपल है, मैंने सिंपली बोल दिया कि भाई मुझे नंबर चाहिए ना, तो मुझे स्टैक के टॉप से आराम, आराम से मिल जाएगा। एस टी डॉट टॉप करो, उसमें जो भी ऑब्जेक्ट है वो इंटीजर ही होगा, तो गेट इंटीजर कॉल कर दो, क्योंकि मैंने गारंटी कर रखा है कि टॉप में मैं इंटीजर ही रहेगा तभी मैं रिटर्न ट्रू करूँगा, है ना। और हर बार नेक्स्ट कब कॉल होता है, जब हैज़ नेक्स्ट ट्रू आए तभी, है ना। तो हैज़ नेक्स्ट ट्रू देखो मैं कब भेज रहा हूँ, जब इंटीजर है टॉप पे, और अगर नहीं है तो लास्ट में फॉल्स रिटर्न कर दिया, स्टैक अगर खाली है तो। यहाँ तक क्लियर है। अब सिंस मैंने इस नंबर को ले लिया है तो मैं एस टी डॉट पॉप कर लेता हूँ, है ना। नेक्स्ट कर लिया तो एस टी डॉट स्टैक से हटा दिया उसको, ठीक है, और यहाँ से रिटर्न कर दो इस नंबर को। ओके, सिंपल सा ड्राई रन भी करोगे तो बहुत अच्छे से ये क्लियर हो जाएगा, ठीक है। बट सबसे ज़रूरी था इसको समझना कि क्यों यहाँ पर वाइल लूप लगाया, ठीक है। और टॉप में देख रहे हो हर बार मैं इंटीजर रख रहा हूँ ताकि यहाँ पर देखो ब्लाइंडली मैं स्टैक के टॉप पे जो भी हो मैं रिटर्न कर सकूँ, ठीक है। और टॉप पर अगर इंटीजर नहीं है तो मैं इसको खोल कर इंटीजर बनाकर वापस से स्टैक में डाल रहा हूँ, ठीक है। लेकिन स्टैक के टॉप पर जो भी है अगर वो फर्दर उसके अंदर भी लिस्ट होता तो उसको भी देखो खोल खोल कर मैं स्टैक पर डालता जा रहा हूँ, और तब तक डाल रहा हूँ तब तक कि जब तक स्टैक के टॉप में कोई इंटीजर ना मिल जाए यहाँ पर, ठीक है। सबसे ज़रूरी पार्ट यही था। तो देखा जाए तो हमारा हैज़ नेक्स्ट भी हो गया है और हमारा नेक्स्ट भी हो गया है, ठीक है। तो सिंपल सा इसी को अगर ड्राई रन करोगे तो देखो कैसे होगा, चलेगा कैसे वो देखो। मान लेते इसके अंदर वन टू था और यहाँ पर थ्री फोर भी था, ठीक है। तो सबसे पहले तो हैज़ नेक्स्ट कॉल होगा, तो हैज़ नेक्स्ट मान लेते हैं मैंने कॉल किया, तो क्या ये इंटीजर है? नहीं, ये इंटीजर नहीं है। तो पहले इसको तो पहले तो इसको पॉप करो, तो पॉप कर लिया इसको थ्री कॉमा फोर, ठीक है, इसको पॉप कर लिया। और पॉप करने के बाद मैंने क्या बोला कि उल्टे साइड से डाल दो, पहले थ्री कॉमा फोर डाला, उसके बाद वन कॉमा टू डाल दिया। अब फिर से देखो क्या स्टैक के टॉप पे इंटीजर है, नहीं, नहीं है इंटीजर, तो फिर से पॉप करो वन कॉमा टू को, ठीक है। फिर से इसको डालो, पहले टू डाला फिर वन डाला, फिर से देखो स्टैक के टॉप पे इंटीजर है, यस इंटीजर है तो रिटर्न ट्रू कर दिया, ठीक है। तो नेक्स्ट कॉल हुआ, हैज़ नेक्स्ट ट्रू आया, तो उसके बाद नेक्स्ट कॉल किया, तो नेक्स्ट में मैंने किसको प्रिंट कर दिया, वन को, तो वन प्रिंट हो गया, ठीक है। उसके बाद फिर से हैज़ नेक्स्ट कॉल हुआ, तो क्या टॉप में मेरा इंटीजर है, यस, तो मैंने रिटर्न ट्रू किया, तो फिर से नेक्स्ट कॉल करेगा, तो नेक्स्ट कॉल करेगा तो मैंने टू भेज दिया स्टैक का टॉप, इसको पॉप कर दिया, ठीक है। ये दोनों पॉप हो चुके हैं। फिर से हैज़ नेक्स्ट कॉल हुआ, तो हैज़ नेक्स्ट कॉल हुआ तो मैंने देखा स्टैक के टॉप पे इंटीजर है, नहीं है, तो इसको पॉप किया थ्री कॉमा फोर को और वापस से इसको कन्वर्ट करके यहाँ डाल दिया फोर थ्री। अब, अब नेक्स्ट कॉल होगा तो नेक्स्ट कॉल पे मैं स्टैक का टॉप भेज दूंगा थ्री, ट्रू आ गया। हैज़ नेक्स्ट फिर से कॉल होगा तो क्या ये इंटीजर है, यस, तो मैं ट्रू रिटर्न करूँगा, फिर नेक्स्ट कॉल करेगा, फोर आ गया, फोर को पॉप कर दिया। फिर से हैज़ नेक्स्ट कॉल होगा तो क्या टॉप पर इंटीजर है, यस, तो मैं रिटर्न ट्रू करूँगा, फिर नेक्स्ट कॉल होगा तो मैं ट्रू को प्रिंट कर दूंगा, ठीक है। उसके बाद फिर से हैज़ नेक्स्ट कॉल आएगा, क्या ये इंटीजर है, नहीं, तो इसको पॉप किया, पॉप करने के बाद इसको मैंने यहाँ पर वन भेजा, फिर वन भेजा, फिर से हैज़ नेक्स्ट कॉल आया, क्या इंटीजर है, यस, तो ट्रू रिटर्न किया, तो नेक्स्ट कॉल पे वन भेज दिया, फिर से ये वन प्रिंट हो जाएगा एंड सो ऑन। पूरा स्टैक खाली हो गया। अगर अब हैज़ नेक्स्ट कॉल हुआ तो मैं देखा कि अच्छा स्टैक तो अब एम्प्टी है, तो मैं रिटर्न फॉल्स कर दूंगा, तो नेक्स्ट कॉल भी नहीं करेगा वो, है ना। अगर हैज़ नेक्स्ट में फॉल्स आ गया तो है, ये नेक्स्ट कॉल भी नहीं होगा दोबारा, ठीक है। कितना सिंपल सा कोड था बस, लेकिन समझाने के लिए बहुत चीज़ें थी यहाँ पर, ठीक है। तो चलो सेम कोड तो पूरा कर ही दिया है, सेम कोड करते हैं। ये मेरा अप्रोच वन है, अप्रोच टू भी बहुत सिंपल है, बट पहले अप्रोच वन कर लेते हैं और देखते हैं if you are able to pass all the test cases. करते हैं जो समझाया है। यहाँ पर देखो सब कुछ दे रखा है, is integer, get integer, get list, सब कुछ ऑलरेडी है हमारे पास अवेलेबल। बस हमें ये तीन फंक्शन फिल करने थे, राइट। सबसे पहले तो क्या है कि Nested Iterator कॉल होगा तो इनिशियलाइज करना है आपको। स्टार्टिंग में जो आपको नेस्टेड लिस्ट दे रखा है, तो मैंने बोला था ना कि मैं सिंपल सा एक स्टैक ले लूँगा नेस्टेड इंटीजर का, ठीक है, एस टी यहाँ डिफाइन कर लिया और यहाँ पर मैं स्टैक को पॉपुलेट कर दूंगा। तो int n is equal to जो भी नेस्टेड लिस्ट मेरे इनपुट में आया है उसका साइज निकाल लिया, ठीक है। For int I is equal to n minus one से क्यों कर रहे हैं, क्योंकि स्टैक में डाल रहे हैं, ठीक है। तो स्टैक में क्या होता है, लास्ट इन फर्स्ट आउट होता है, आई माइनस माइनस, देखो एस टी डॉट पुश किसको कर रहा हूँ, देखो नेस्टेड लिस्ट का आईथ इंडेक्स, है ना। तो ये हमने क्या किया, स्टैक में हमने सारे एलिमेंट्स पुश कर दिए। उसके बाद मैंने क्या बोला था कि जब भी हैक्स नेक्स्ट कॉल होगा, ये देखो यहाँ पर, इधर देखो हैज़ नेक्स्ट पहले कॉल होता है, ये रहा, उसके बाद वो आई डॉट नेक्स्ट कॉल करेगा। तो हैज़ नेक्स्ट पहले फिल कर लेते हैं। तो अगर एस टी डॉट एम्प्टी हुआ तब तो रिटर्न फॉल्स कर दो, ठीक है, कि भाई और एलिमेंट है ही नहीं। और अगर ऐसा नहीं है, ठीक है, तो जब तक स्टैक एम्प्टी नहीं होता, ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, नेस्टेड इंटीजर एक ऑब्जेक्ट बना लूँगा, current is equal to S T dot top से एक एलिमेंट निकाला, और अगर वो इंटीजर है, if current dot is integer हुआ तो मैं रिटर्न ट्रू कर दूंगा कि ठीक है भाई, ट्रू रिटर्न कर दिया मैंने, तुम अब नेक्स्ट कॉल कर लो, ठीक है। नेक्स्ट से तुम टॉप का एलिमेंट निकालोगे तो वो इंटीजर ही होगा। अगर वो इंटीजर नहीं हुआ तो मेरा काम है कि मैं उसको इंटीजर में कन्वर्ट करूँ। तो पहले तो पॉप कर लेते हैं, ठीक है, वेक्टर ऑफ नेस्टेड इंटीजर, ठीक है, वेक ले लिया, करंट डॉट गेट लिस्ट करोगे तो आपको खुद ब खुद लिस्ट वो दे देगा, ठीक है। For int I is equal to vec dot size minus one, I is greater than equal to zero, I minus minus, S T dot push vec of I, as simple as that, ठीक है। और यहाँ पर जब तक स्टैक एंट्री है तब तक ये हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ से अगर ट्रू रिटर्न नहीं कर पाए, ठीक है, तो ऑब्वियस है लास्ट में हम रिटर्न फॉल्स कर देंगे। यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। और इसके बाद नेक्स्ट कॉल होने वाला तो, तो नेक्स्ट में बड़ा सिंपल है, मैंने बोला था कि नम में क्या होगा, एस टी डॉट टॉप में जो भी ऑब्जेक्ट है वो इंटीजर ही होगा, तो गेट इंटीजर करोगे तो इंटीजर मिल जाएगा आपको। उसको पॉप भी करना है आपको हर बार, क्योंकि नेक्स्ट टाइम जब नेक्स्ट कॉल होगा ना तो हमको नया इंटीजर देना पड़ेगा, नेक्स्ट इंटीजर देना पड़ेगा। रिटर्न नम कर दिया यहाँ से। सबमिट करके देखते हैं, होपफुली सारे test cases पास हो जाने चाहिए। उसके बाद हम दूसरे अप्रोच पे आएंगे जो कि एकदम सिमिलर होगा लेकिन थोड़ा बेटर होगा इससे। तो देखो मैं ये मेरा जो अप्रोच टू है ना एकदम सिमिलर है अप्रोच वन के, कोड भी एग्जैक्ट सिमिलर है बट स्लाइट चेंज है, लेकिन उससे बहुत बड़ा इंप्रूवमेंट होगा। देखो कैसे, मैंने आपको अप्रोच वन में बताया था ना कि स्टैक में स्टोर कर लो स्टार्टिंग में, तो स्टार्टिंग में तो ब्लाइंडली हम स्टैक पे स्टोर कर लेते थे। सबसे पहले मान लेते हैं इनपुट हमारा ये है one one two two three comma four है, तो सबसे पहले यहाँ थ्री कॉमा फोर डाल दिया, उसके बाद टू डाल दिया, उसके बाद वन कॉमा वन डाल दिया। आप एक चीज़ नोटिस कर रहे हो, आप पूरा एलिमेंट का कॉपी बना रहे हो, थ्री कॉमा फोर है ना, यहाँ पर भी एक कॉपी बना दिया आपने, मतलब आप स्पेस बहुत ज़्यादा ले रहे हो। ये टू को भी पूरा का पूरा कॉपी ले लिया, three, one one comma one को भी पूरा कॉपी ले लिया, ठीक है। और एक्चुअली में क्या है, ये सारे ऑब्जेक्ट्स हैं, ये रहा ऑब्जेक्ट थ्री है, ऑब्जेक्ट टू है, ऑब्जेक्ट वन है, ये सारे ऑब्जेक्ट्स हैं मेरे। अब ऑब्जेक्ट में बहुत सारी चीज़ें हो सकती है ना, है ना। जैसे मान लेते हैं एक क्लास है, उस पर तो बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। इस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाओगे तो उस ऑब्जेक्ट में भी ये सारी चीज़ें होंगी, ठीक है। इसीलिए ना मैं जो मैंने स्टैक बनाया था स्टैक ऑफ क्या बनाया था याद है, नेस्टेड इंटीजर क्लास, है ना। तो नेस्टेड इंटीजर मेरा क्लास का नाम था। तो स्टैक ऑफ क्या है देखो, तो नेस्टेड इंटीजर क्लास का ऑब्जेक्ट है ये, है ना। तो हर बार देख रहे हो ऑब्जेक्ट का कॉपी अब बना रहे हो, विच इज़ नॉट गुड। तो पता है हम क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट वन है, ऑब्जेक्ट टू है, ऑब्जेक्ट थ्री है, तो हम कॉपी नहीं बनाएंगे। हम पता है क्या करेंगे, हम उसका एड्रेस लिख लेंगे यहाँ पर। जैसे मान के चलो कि इस वाले ऑब्जेक्ट का एड्रेस है एक्स वाई जेड, इस वाले ऑब्जेक्ट का एड्रेस है जेड एच वाई, इस वाले ऑब्जेक्ट का एड्रेस है एस टी एक्स, ठीक है। तो इस बार हम स्टैक ऑफ ऑब्जेक्ट्स नहीं लेंगे, ठीक है, स्टैक ऑफ देखो क्या लेंगे, नेस्टेड इंटीजर एस्ट्रिस्क लेंगे। पता है क्यों? ताकि ये स्टैक जो है ऑब्जेक्ट का एड्रेस स्टोर कर सके, ठीक है। याद करो लास्ट टाइम क्या था, स्टैक ऑफ नेस्टेड इंटीजर था सिर्फ, यहाँ पर नेस्टेड इंटीजर एस्ट्रिस्क ले रहे हैं, क्यों? ताकि ये ऑब्जेक्ट का एड्रेस स्टोर कर पाए। तो पता है अब मेरा स्टैक क्या होगा, अब मेरा स्टैक में मुझे ऑब्जेक्ट लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मैं प-, मैं सिर्फ एड्रेस डाल दूंगा इन सब का, object one, object two, object three का। तो सबसे पहले थ्री कॉमा फोर डाला था ना, तो उसका एड्रेस देखो तो क्या है, उसका एड्रेस है एस टी एक्स। तो सिर्फ एड्रेस लिखूंगा यहाँ पर, ठीक है। और एड्रेस लिखने के लिए हम कैसे ऐसे लिख सकते हो, एंड ओ बी जे थ्री। तो एंड ओ बी जे थ्री से क्या होगा, एड्रेस मिल जाएगा आपको उसका, ठीक है। तो उसका एड्रेस क्या है, एस टी एक्स है। फिर यहाँ पर क्या है, जेड एच वाई है, यहाँ पर क्या है, एक्स वाई जेड है। तो इस बार हमने एड्रेस लिखा है, ठीक है, पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट कॉपी नहीं किया है, ठीक है। तो बहुत स्पेस बच रहा है हमारा, बाकी सब कुछ सेम है, पूरा का पूरा कोड सेम होगा, एवरीथिंग, ठीक है। बस एक चीज़ ध्यान देना होगा, याद करो पहले आपके पास नेस्टेड इंटीजर था सिर्फ, ठीक है। तो आपको कोई भी उसका क्लास का नेस्टेड इंटीजर का ऑब्जेक्ट होता था वो, तो किसी भी ऑब्जेक्ट से, है ना, फंक्शन अगर एक्सेस करना होता था ओ बी जे, तो आप डॉट करते थे, याद है, गेट इंटीजर या फिर O B J dot get list या फिर O B J dot is integer, dot लगाना पड़ता था। बट यहाँ पर डॉट नहीं लगाओगे क्योंकि ये एड्रेस है ना, तो डॉट की जगह आपको लगाना पड़ेगा एरो पॉइंटर। देखो जिस किसी ने भी पॉइंटर को अच्छे से पढ़ा है ना, वो अच्छे से समझ चुका होगा ये। इसीलिए मैं बोलता हूँ ये सारे फंडामेंटल्स हैं, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अगर आप एकदम न्यू हो, एकदम बिगिनर हो प्रोग्रामिंग के लिए, तो आपको पता होना चाहिए पॉइंटर्स क्या होता है, ठीक है, किसी क्लास का ऑब्जेक्ट क्या होता है, अगर ऑब्जेक्ट का एड्रेस स्टोर किया है तो उस, उसके फंक्शन कैसे एक्सेस कर सकते हैं, है ना, डॉट नहीं लगाना है, एरो लगाना है, ये सब पता होना चाहिए।
और इसीलिए मैंने बोला था कि ये वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो पता है हमारा जो कोड होगा ना अप्रोच टू का, एकदम सेम कोड होगा अप्रोच वन के, बस जहाँ जहाँ डॉट है ना उसको रिप्लेस कर देंगे, जहाँ जहाँ डॉट है उसको रिप्लेस कर देंगे इससे, है ना, डॉट को रिप्लेस करेंगे एरो से, ठीक है। और हमारा stack of nested integer asterisk होगा, ठीक है। तो चलो कोड करते हैं, उसी को मॉडिफाई करके सबमिट करके देखते हैं। मैं मॉडिफाई करने वाला हूँ, सेम कोड को मॉडिफाई करूँगा। यहाँ पर देखो एस्ट्रिस्क करना पड़ेगा क्योंकि अब ये स्टैक ऑफ ऑब्जेक्ट्स नहीं है, stack of address of objects है, ठीक है। और यहाँ पर नेस्टेड, देखो यहाँ पर नेस्टेड लिस्ट आई से ओबीजे मिल जाता था ना, इस बार ओबीजे नहीं, हम एंड ओबीजे स्टोर करें क्योंकि हमें एड्रेस स्टोर करना है। तो देखो यहाँ पर and OBJ and nested list I कर दिया है, address of object nested I, यहाँ तक क्लियर है। और देखो यहाँ पर एस टी जब डॉट टॉप करोगे तो आपको ऑब्जेक्ट नहीं मिलेगा, उस ऑब्जेक्ट का एड्रेस मिलेगा। तो एड्रेस से अगर ये फंक्शन कॉल करना हुआ तो डॉट नहीं, यहाँ एरो लगाना पड़ेगा। बस ये छोटा सा चेंज था। और देखते हैं और कहाँ का चेंज होगा। देखो यहाँ पर एस टी डॉट टॉप करोगे तो ऑब्जेक्ट नहीं मिलेगा, आपको एड्रेस मिलेगा। तो एड्रेस स्टोर करने के लिए आपको पॉइंटर चाहिए होता है, इसलिए देखो पॉइंटर में कन्वर्ट कर दिया इस करंट को, ठीक है। और सिंस पॉइंटर से फंक्शन कैसे कॉल करते हैं, एरो मार के, ना कि डॉट से, ठीक है। अब यहाँ पर भी देख लेते हैं, करंट डॉट गेट लिस्ट है तो करंट एरो होगा यहाँ पर, ठीक है। वेक्टर ऑफ नेस्टेड इंटीजर मिल गया यहाँ पर। इसके बाद देखो यहाँ पर स्टैक में फिर से ऑब्जेक्ट पुश ना करके उसका एड्रेस पुश करना पड़ेगा, एंड वेकाई पुश करेंगे। ये क्लियर हो गया। अब देखो बहुत इंपॉर्टेंट एक चीज़ पर ध्यान दो, करंट डॉट गेट लिस्ट पर ध्यान देते हैं। करंट डॉट यहाँ पर प्रोवाइडेड है Leetcode के द्वारा, ये रहा यहाँ पर करंट डॉट गेट लिस्ट, ठीक है। तो गेट लिस्ट करोगे तो लिस्ट वो दे देगा, लेकिन एक चीज़ ध्यान देना, यहाँ पर ये ना एज अ कांस्टेंट डिफाइंड है, ये तेरा कॉन्स्ट में रिटर्न कर रहा है। इसका मतलब पता है क्या हुआ कि आपको यहाँ रिसीव बाय रेफरेंस करना होगा। अगर आपने देखो मैं यहाँ डेप्थ में नहीं जाऊँगा क्योंकि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग मैंने यहाँ पर नहीं पढ़ाया आप लोगों को, बट जिन लोगों ने ऊप्स पढ़ा होगा ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, उनको पता होगा यहाँ पर मैं बाई रेफरेंस मुझे रिसीव करना पड़ेगा। देख रहे हो यहाँ पर, इसलिए मैंने एम परसेंट लगा दिया। बाकी एवरीथिंग इज़ गुड, हमें बस इसको अब सबमिट करना है। तो देखा हमने ज़्यादा चेंजेस नहीं किए, बस इसको पॉइंटर में कन्वर्ट किया और जहाँ जहाँ डॉट था वहाँ पर ये एरो लगा दिया। देखो ये भी सबमिट हो गया। अब हम चलते हैं अपने थर्ड अप्रोच में और काफ़ी सिंपल अप्रोच। तो देखो अब अप्रोच थ्री पर आते हैं, बट अप्रोच थ्री पे आने से पहले ये सोचो ना कि प्रॉब्लम क्या था अप्रोच वन और टू जो मैंने बताया, ठीक है। तो अप्रोच वन और टू में अगर आपको याद होगा तो जो मेरा हैज़ नेक्स्ट का इम्प्लीमेंटेशन था, देख रहे हो कितना बड़ा है हैज़ नेक्स्ट, ज़्यादा से ज़्यादा काम हैज़ नेक्स्ट में ही हो रहा है। ये तो बड़ा छोटा सा है, ठीक है, और जो मेरा पहला फंक्शन था वो भी बहुत छोटा सा था। तो सबसे ज़्यादा काम मैं हैज़ नेक्स्ट में कर रहा हूँ। यही तीन फंक्शन दे रखे हैं, इसमें मैंने इनिशियलाइज़ किया था, इसमें तो बस मैं डायरेक्ट स्टैक का टॉप भेज देता था, और हैज़ नेक्स्ट में मैं पूरा कैलकुलेशन मारता था और स्टैक के टॉप पे इंटीजर रखता था, ये आपको याद होगा। बट हैज़ नेक्स्ट देख रहे हो बार बार कॉल हो रहा है, ठीक है, जब भी हैज़ नेक्स्ट ट्रू आएगा तब नेक्स्ट कॉल होगा। ये दोनों मैक्सिमम टाइम्स कॉल हो रहे हैं, तो हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम इन दोनों को बहुत फास्ट रखें, कम से कम काम होना चाहिए इनके अंदर, जितना फास्ट हो सकता है उतना अच्छा हो। लेकिन ये फंक्शन सिर्फ एक बार कॉल होगा, क्यों? क्योंकि ये इनिशियलाइजेशन के लिए बस कॉल होता है एक बार, इनिशियलाइजेशन, ठीक है। तो क्यों ना हम सारा का सारा काम यहाँ कर लें और इन दोनों को बस डायरेक्ट ओ वन में सॉल्व कर पाएँ, ठीक है। ये भी ओ वन में हो जाए और ये भी ओ ऑफ वन में हो जाए। ऐसा कर सकते हैं क्या? कर सकते हैं, देखो कैसे, ठीक है। यहाँ ध्यान दो, जो हमारा एग्जाम्पल दे रखा है ना, इस पर ध्यान दो। क्यों ना हम ऐसा कर लें कि जब मेरे पास इनपुट में ये इनपुट आया ना स्टार्टिंग में, इसी वक्त इसको पूरा का पूरा फ्लैटन कर दो, ठीक है, पूरा का पूरा एक बार में फ्लैटन कर दो। फिर जब ये दोनों कॉल होगा तो मैं देख लिया जाएगा, डायरेक्ट इंटीजर भेज देंगे। तो इसका फ्लैटिंग करने का मतलब क्या हुआ कि मैं एक डेटा स्ट्रक्चर लूँगा, उसमें इसको पूरा का पूरा फ्लैटिंग करके डाल दूंगा। क्या ये, अ, इंटीजर है? नहीं, इंटीजर नहीं है, ये खुद एक लिस्ट है, तो इसको भी पूरा खोल देंगे फर्दर। वन कॉमा वन पे खोल दिया, ये टू है टू पे खोल दिया, ये थ्री है ये फोर पे खोल दिया, ठीक है। पूरा का पूरा अभी फ्लैटन कर दिया इसको। अब जब मुझसे नेक्स्ट कॉल किया जाएगा तो मैं इसको रिटर्न कर दूंगा, इंडेक्स एक मेंटेन कर लूँगा, अभी इसको रिटर्न किया है, ठीक है। फिर हैज़ नेक्स्ट कॉल आएगा तो मैं देख लूँगा कि अच्छा हाँ अभी पूरा इंटीजर ख़त्म नहीं हुआ है, ठीक है। तो इंडेक्स मेंटेन करने का अगर आपको टेंशन नहीं चाहिए तो मैं तो बोलता हूँ कि क्यू में डाल के रख लेना सबको, पूरे एलिमेंट को, ठीक है। क्यू में डाल लिया। अब आता है कि हैज़ नेक्स्ट मान लेते कॉल आया, तो मैं बोल दूंगा कि हाँ भाई मेरा क्यू जो है वो एम्प्टी नहीं है, मतलब एलिमेंट्स है, तो मैं रिटर्न ट्रू कर दूंगा। मतलब मैं यहाँ सिंपली रिटर्न कर दूंगा return not of queue dot empty. अगर एम्प्टी नहीं है, ठीक है, मतलब और एलिमेंट्स हैं अभी इसमें, ठीक है, ओके। ये तो ओ ऑफ वन में हो गया, ठीक है। और हैज़ नेक्स्ट में क्या करेंगे, simply return queue dot front कर देंगे, है ना, क्यू के फ्रंट में जो भी एलिमेंट है, ठीक है, उसको एक नम में स्टोर कर लेंगे, ठीक है। और क्यू को फिर पॉप भी करेंगे ना, क्योंकि वो एलिमेंट तो अब दिखा चुके हैं हम। उसके बाद रिटर्न नम कर देंगे, ठीक है। ओ ऑफ वन में देख रहे हो, ये मेरा हो गया, ये भी ओ ऑफ वन में हो गया। अब बात आती है कि इस क्यू में जो मैंने सारे एलिमेंट्स को खोल कर डाला है फ्लैटिंग करके, वो यहाँ पर कैसे लिखेंगे, ठीक है। वो भी बहुत सिंपल है अगर देखा जाए तो। देखो मैं यहाँ अलग से लिख रहा हूँ, मैं ना एक अलग से फंक्शन यहाँ लिख लेता हूँ, फ्लैटन नाम से, फ्लैटन, और वहाँ पर ये भेज देता हूँ Nested List, Nested List भेज दिया, ठीक है। अब देखो ध्यान दो, और ये इसको मैं फ्लैटन करूँगा, वॉइड फंक्शन का नाम मैंने क्या रखा है, फ्लैटन, ठीक है। वहाँ पर मैं क्या ले रहा हूँ, Nested List ले रहा हूँ, ठीक है। अब देखो ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर पूरा फोकस करो। अब देखो ये जो Nested List मैंने पास किया वो यही है ना, इनपुट तो यही था मेरा, ठीक है। तो मैं इस पर इटरेट करूंगा और क्यू को पॉपुलेट करूंगा, ठीक है। सबसे पहले तो उसका साइज निकालते हैं, int n T n is equal to nested list dot size. यहाँ तक क्लियर है, साइज निकाल लिया। अब इस पर इटरेट करते हैं, for int I is equal to zero, I is less than N, I plus plus. यहाँ पर ध्यान देना, तो सब I is equal to zero पर ये वाला है, ये ऑब्जेक्ट है। तो पहले तो मैं निकाल लेता हूँ कौन सा ऑब्जेक्ट है, O B J is equal to nested list of I. तो यहाँ पर चेक कर लेते हैं कि अगर ये if O B J dot, अगर ये इंटीजर है, ठीक है, तो मैं simply Q dot push O B J dot get integer कर दूंगा। सिंपल, डायरेक्ट क्यू में मैं एलिमेंट डालता जा रहा हूँ, ठीक है। बट ये इंटीजर नहीं था, याद है आपको, क्योंकि ये वन कॉमा वन है, खुद एक लिस्ट है। तो बता मैं क्या करूँगा, देखो दोबारा से इसी फंक्शन को कॉल कर दूंगा रिकर्सिवली, ठीक है, फ्लैटन को कॉल कर दूंगा और ये वाले ऑब्जेक्ट को भेज दूंगा। तो ये क्या करेगा, रिकर्सिवली मैंने कॉल किया फ्लैटन को, तो अब इसमें क्या पास हुआ, वन कॉमा वन पास हुआ, इस बार सिर्फ वन कॉमा वन पास हुआ, ठीक है। तो वन कॉमा वन पर मैं इटरेट कर रहा हूँ, ठीक है। तो पहला एलिमेंट वन मिला, तो देखो क्यू में मैंने वन को डाल दिया। उसके बाद दूसरा एलिमेंट वन मिला, वो भी वन को डाल दिया, दोनों इंटीजर ही थे, ठीक है। अब रिकर्शन मेरा ख़त्म होगा तो वापस से मैं यहाँ पर आऊँगा, ठीक है, और मेरा इंडेक्स नंबर अब मैं यहाँ पर आ जाऊँगा टू पर, राइट। अब टू मेरा इंटीजर है तो यहाँ पर सिंपली टू डाला जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आया, क्या ये मेरा इंटीजर है? नहीं, ये मेरा है थ्री कॉमा फोर, खुद एक लिस्ट है, Nested List है। तो मैं फ्लैटन फिर से कॉल कर दूंगा रिकर्सिव में, तो फिर से कॉल करूँगा तो थ्री कॉमा फोर पास किया इस बार, थ्री कॉमा फोर पर इटरेट करके थ्री को डाल दूंगा और फोर को डाल दूंगा, क्योंकि दोनों इंटीजर है, क्यू में पुश हो जाएगा। फिर रिटर्न हो जाऊंगा रिकर्शन से, फिर मेरे सारे इंडेक्स, इसके बाद मेरा थ्री कॉमा फोर के बाद कुछ है ही नहीं, तो मेरा फॉर लूप भी खत्म हो जाएगा, राइट। और देखो मेरा क्यू पॉपुलेट हो गया, इसके बाद वो मुझसे हैज़ नेक्स्ट पूछेगा तो मैं सिंपली ये बता दूंगा कि मेरा क्यू एम्प्टी है या नहीं है, और नेक्स्ट पूछेगा तो क्यू का फ्रंट एलिमेंट बता दूंगा और पॉप कर दूंगा। एज सिंपल एज दैट। देख रहे हो कितना सिंपल हो गया, ठीक है। तो जल्दी से कोड करते हैं और इसको भी फिनिश करते हैं। तो चलो अपना थर्ड अप्रोच भी फिनिश करते हैं जल्दी से। ये काफ़ी सिंपल सा अप्रोच है। सिंपली से मैंने क्या बोला कि मैं सिंपल सा क्यू ऑफ इंटीजर ले लूँगा और उसमें क्यू डाल दूँ, जो इंटीजर्स डाल दूंगा, जो जो इंटीजर्स हैं हमारे पास, ठीक है। अब Nested Iterator जो इनिशियलाइजेशन वाला फंक्शन है, यहाँ पर मैं फ्लैटन नाम का एक फंक्शन लिख दूंगा और यहाँ पर नेस्टेड लिस्ट पास कर दूंगा, ठीक है। अब फ्लैटन वाला फंक्शन मैं यहाँ डिफाइन कर देता हूँ अलग से, ठीक है, यहीं पर डिफाइन कर देता हूँ ऊपर, ठीक है, वॉइड फ्लैटन। यहाँ पर मैं क्या पास कर रहा हूँ, यही पास कर रहा हूँ, नेस्टेड लिस्ट पास कर रहा हूँ, ठीक है। ये तो बहुत सिंपल था ना, n is equal to nested list dot size निकाला और इटरेट करके सारे नंबर्स को इकट्ठे कर लिए। For int i is equal to zero, i less than n, i plus plus, ठीक है। Nested list, nested integer and O B J is equal to nested list of i, ठीक है। अब देखो ध्यान दो, इफ ओ बी जे जो है अगर वो इंटीजर है, ठीक है, अगर वो इंटीजर हुआ तो मुझे सिंपली क्या करना है, बस क्यू में पुश कर देना है, Q dot push O B J dot get integer, ठीक है। और अगर ऐसा नहीं है तो फ्लैटिंग को दोबारा कॉल कर देंगे ना। इसका मतलब क्या हुआ, अगर वो इंटीजर नहीं है तो वो वेक्टर ऑफ नेस्टेड इंटीजर होगा फिर से, तो फिर से उसी को भेज दो, O B J dot get list, है ना। तो O B J dot get list से क्या होगा, मुझे वो वेक्टर ऑफ नेस्टेड इंटीजर मिल जाएगा वहाँ से, सिंपल। उसके बाद हैज नेक्स्ट और हैज नेक्स्ट तो बहुत सिंपल। नेक्स्ट में क्या करना है, simply int num is equal to Q dot front Q dot pop return num कर दिया। और हैज नेक्स्ट में क्या है, अगर क्यू मेरा एम्प्टी हुआ, मतलब तो मतलब है ही नहीं कुछ, रिटर्न फॉल्स कर दो, और अगर ऐसा नहीं है तो रिटर्न ट्रू कर दो, ठीक है। सिंपल सा सोल्यूशन था, सबमिट करके देखते हैं। Let's see if are able to pass all the test cases. Indeed yes, we have pass all the test cases using this approach also. तीन अप्रोचेज में बहुत कुछ सीखा हमने। कोई डाउट होता है raise it in the comment section, I will try to help you out. See you in the next video. Thank you.